नमस्कार, आपका स्वागत है R9 TV पर। मैं हूं आपके साथ श्वेता भट्टाचार्य। आज हम हरियाणा की एक ऐसी शख्सियत से आपको रूबरू करवाएंगे जो अपनी लाइफ के हर रोल में सफल साबित रही हैं, फिर चाहे वो कुशल गृहिणी की बात हो, एक अच्छी बीवी, एक अच्छी माँ या फिर एक कुशल नेता। जिंदगी के हर किरदार को उन्होंने बखूबी निभाया है। कृष्णा गहलावत, जी हाँ, हरियाणा की राजनीति की जानी मानी हस्ती, जो मौजूदा वक्त में Haryana state agriculture marketing board की चेयरपर्सन हैं, आज खुद हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। कृष्णा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार जी। नमस्कार, धन्यवाद जी।
कृष्णा जी, वैसे तो सवाल जहन में कई हैं, लेकिन शुरुआत उस सवाल से करूंगी। एक महिला होने के नाते हर महिला को ये सवाल का सामना करना पड़ता है जब महिला घर से बाहर काम करने के लिए निकलती है। निजी लाइफ हो या पारिवारिक लाइफ की बात कर ले और राजनीतिक सफ़र, सामंजस्य आपने कैसे बिठाया? किन किन मुश्किलातों का सामना आपको करना पड़ा इस दौरान?
देखिए, मैं एक राजनीतिक परिवार से नहीं हूँ, पर मैं एक सामान्य परिवार से संबंध रखती हूँ। पर मेरा परिवार सारा बहुत ही पढ़ा लिखा है। मेरे पति की बात ले लीजिए, मेरे पति आर्मी ऑफिसर रहे हैं और जहाँ तक मेरा बचपन बीता वहाँ भी मेरे पिताजी एक बहुत बड़े डॉक्टर थे और वो बड़े खुले विचारों के थे। और सबसे बड़ी बात थी कि उन ज़माने में लड़के और लड़की में कोई फ़र्क नहीं करते थे। उन्होंने हमें फ्री हैंड पढ़ने के लिए दिया और जो हम बच्चे करना चाहते थे उन्होंने हमें मौका दिया। मेरी शादी बहुत जल्दी हो गई थी। शादी के बाद मेरे पति जो है आर्मी में ऑफिसर थे और वो बहुत फील्ड एरियाज़ में रहे। तो शादी होते ही उन्होंने मुझे इंडिपेंडेंट बना दिया था ताकि मैं अपना जीवन अच्छी प्रकार व्यतीत करती रहूँ। मैं शादी के बाद पढ़ाई लिखाई भी मैंने शुरू करी, वो भी मैं कंप्लीट करती रही। बीच में मेरे बच्चे भी दोनों पैदा हो गए, मेरे दो बेटे हैं। मेरे बेटे भी बहुत अच्छे हाईली एजुकेटेड हैं। मेरा पूरा परिवार पढ़ा लिखा होने के बावजूद वो एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करते किसी काम में। तो मुझे कभी कोई भी राजनीति करते वक्त, सामाजिक कार्य करते वक्त मेरे परिवार की वजह से कोई दिक्कतें नहीं आई।
क्या ऐसा वाकया था या क्या ऐसी चीज़ थी कि जिसने आपको राजनीति की ओर खींचा?
देखिए, बचपन से मेरे में लीडरशिप क्वालिटी रही है। बचपन जब मैं स्कूल में पढ़ती थी तब भी मैं अपने ग्रुप की एक लड़कियों की लीडर होती थी और क्लास में मैं हमेशा मॉनिटर रही। मैं पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छी होने के साथ साथ बड़ा आपसी मेल जोल और एक अपने क्लास के लड़के लड़कियों का मैं बड़ा अच्छा ध्यान रखती थी। वहीं से मुझे सामाजिक कार्यों करने के लिए, समाज के लिए काम करने के लिए मेरे में एक विचार आया।
ये जिज्ञासा कह सकते हैं कि मैं सेवा करूं, सेवा का भाव।
वो सेवा भावना की वजह से। और फिर मेरे बच्चे पैदा होने के बाद मेरे पति मेरे साथ नहीं रहते थे क्योंकि वो आर्मी में फील्ड एरियाज में रहना पड़ता था, तो मुझे वहीं से एक सामाजिक कार्य करने की, सेवा करने की, समाज के लिए मैं कुछ कर सकूं, वो भावना मेरे मन में आई। उन्नीस सौ सतासी से मैंने अपना राजनीतिक जीवन शुरू किया और सबसे पहले ही मुझे हरियाणा में हरियाणा में एक बोर्ड का चेयरमैन बना दिया गया, सोशल वेलफेयर बोर्ड का, जो केवल समाज की सेवा के लिए, गरीबों के लिए ही बना था। वहाँ से मुझे और भी ज़्यादा प्रोत्साहन मिला। मैंने गरीब महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए, बेसहारा बच्चों के लिए बड़ा काम किया। उसके बाद मैं उन्नीस सौ छियानवे में हरियाणा विकास पार्टी में चौधरी बंसीलाल जी के साथ जुड़ गई।
राजनीति की बात कर लें, हरियाणा विकास पार्टी में आप साथ रही हैं और जैसा जिक्र किया आपने, बंसीलाल जी की सरकार में मंत्री भी रही। उसके बाद 2014 जब आपने फैसला लिया, मैं आते वक्त रास्ते में एक बाइट सुन रही थी आपकी, जब आपने कहा कि देश को अच्छा प्रधानमंत्री चाहिए, ऐसी क्या वजह थी कि कांग्रेस से हटकर जो हरियाणा विकास पार्टी एक एक वक्त में अलग बंसीलाल जी ने जाके कांग्रेस से बनाई थी, वो फिर मर्ज हो जाती है और उसके बाद आप 2014 में ये कहती हैं कि देश को एक नया प्रधानमंत्री चाहिए, पीछे की वजह कृष्णा जी जानना चाहूँगी।
देखिए, कांग्रेस पार्टी में मैं रही ज़रूर, पर कांग्रेस पार्टी के टाइम मैंने देखा लीडरशिप की भारी कमी रही है। हमारी कांग्रेस में उस वक़्त सोनिया गांधी जी देश की में हमारी पार्टी की अध्यक्ष रही, पर वो उतना अच्छा काम नहीं कर पाई। और गुजरात में एज चीफ मिनिस्टर हमारे नरेंद्र मोदी जी ने बहुत अच्छा काम किया और उन्हीं दिनों में देश को एक अच्छे प्रधानमंत्री की ज़रूरत थी। मैं भारतीय जनता पार्टी की कार्यशैली से, उनकी नीतियों से और उनमें जो देशभक्ति की भावना है उनसे प्रभावित होकर 2014 में मैंने भारतीय जनता पार्टी में मैं शामिल हुई और 2014 में शामिल होने के बाद अब मेरे को बहुत मज़ा आ रहा है। भारतीय जनता पार्टी देश के करोड़ों करोड़ों लोगों की भावनाओं को ध्यान में रख के और उसी के मुताबिक काम कर रही। आज मैं गर्व से कह सकती हूँ कि हमारे देश के प्रधानमंत्री पूरी दुनिया में आज हिंदुस्तान का नाम किया है और जो गरीबों से जुड़ी हुई सारी समस्याएं हैं, जो हमारी पंक्ति में आखिरी आदमी खड़ा है उसको आगे लाना चाहते हैं। इसी के लिए मैं प्रभावित होके पूरा बीजेपी में समर्पित हूँ और अभी मैं बीजेपी में ही समर्पित रहूँगी।
हालांकि अभी आप चेयरपर्सन हैं हरियाणा स्टेट एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड की, लेकिन पिछले पाँच सालों में देखें राई के लिए आपने बहुत काम किया है। खरखौदा क्योंकि अब रिजर्व सीट हो गई है तो अब पाँच सालों से आपने राई पर फोकस किया है। बात करें आपके चेहरे की, तो जैसा आपने बोला कि बीजेपी में आप शामिल हुई नरेंद्र मोदी की कार्यशैली से प्रभावित होकर या जो सोच थी बीजेपी की उससे प्रभावित होकर। अ, 2014 में अगर देखें कृष्णा जी तो आपके चेहरे का फ़ायदा बीजेपी को भी मिला, क्योंकि राई सीट पर देखें तो तीन प्रतिशत वोट शेयर था बीजेपी का, जो बढ़कर, हालाँकि आप जीत नहीं पाई लेकिन उनतीस प्रतिशत के लगभग हो जाना, ये सिर्फ आप अपने चेहरे की बदौलत मानती हैं या कुछ ऐसा था, कुछ ऐसे काम थे जो आपने किए थे, या फिर बीजेपी को इसका कितना फ़ायदा मिला?
देखिए, 2014 में हमारी केंद्र में सरकार आ गई थी। निश्चित तौर से हमें मेरी इस सीट पे मुझे भारतीय जनता पार्टी का फ़ायदा मिला। दूसरा ये है कि भारतीय जनता पार्टी द्वारा किए गए केंद्र के कामों को मैंने जन जन तक पहुंचाया और मैं लोगों के बीच में रही। मैं चुनाव ज़रूर हार गई थी, पर बहुत कम मार्जिन से मैं हारी थी, तो उसमें मेरी मेहनत कम मैं मानती हूँ और मेरी पार्टी का रोल ज़्यादा मानती हूँ।
पार्टी का रोल ज़्यादा है और ये होना भी चाहिए। बीजेपी में ज़्यादातर जो लीडर हैं वो सबसे पहले पार्टी, देश के ऊपर, देश सबसे ऊपर, उसके बाद पार्टी और उसके बाद कार्यकर्ता, और कार्यकर्ता के तौर पर आप लोग देखते भी हैं। लेकिन अ, मैम अ, सवाल ये उठता है, आजकल जिस तरीके की राजनीति हो रही है, दल बदल की राजनीति, और लोग एक पार्टी छोड़ते हैं दूसरे पार्टी, इसको लेकर इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, क्या सोचते हैं लोग? क्योंकि अ, लोगों के बीच में भी छवि जाती है कि अभी आप किसी और पार्टी में थे, अब आपने बदल ली, इसको कैसे जस्टिफाई करेंगे या इसके पीछे का तर्क क्या है?
देखिए, ये तो एक विचारधारा की बात है। आदमी कोई भी काम शुरू करता है, अगर उसमें सफल हो जाता है तो उसी काम को वो आगे बढ़ाता है। पर कई बार क्या होता है कि आप कोई फैसला लेते हैं, किसी पार्टी में चले जाते हैं, पर दूसरी पार्टी उससे भी अच्छे फैसले ले लेती है। मेरे ख्याल में ये उसी का कारण है। राजनीति में मेरा तो सामाजिक सेवा के अलावा दूसरा कोई ध्येय नहीं है। मैं चाहती हूँ कि मेरा बचा हुआ जीवन लोगों की सेवा के लिए लगे और लोगों के मैं काम करा सकूँ। इसीलिए लोग पार्टी एक दूसरे दल बदल करते हैं। उस पार्टी में हो सकता है उनको लीडर्स की और कई कारण होते हैं, नहीं पसंद आते तो वो चेंज करते ही रहते हैं। ये तो हरियाणा में नहीं, पूरे देश में प्रजातंत्र में एक यही तो फ़ायदा है कि राजनीति तौर से लोग पार्टियाँ चेंज करते रहते हैं। आज हम, मेरे कितने ही साथी हैं जो हम हरियाणा विकास पार्टी में थे, वो ज़्यादातर 90 परसेंट आज भारतीय जनता पार्टी में, और भारतीय जनता पार्टी उनको बहुत ज़्यादा पसंद आ रखी है, क्योंकि ये देशभक्तों की पार्टी है और देश के लिए ये काम करती है और देश के ऊंचे उठाने के लिए, देश का विकास करने के लिए, देश की सुरक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहती है।
पिछले पाँच सालों में ना आपने काम किया है राई के लिए, अगर आने वाले विधानसभा चुनाव को देखें और अगर आप जीत जाती हैं तो आपके मैनिफेस्टो, पार्टी का मैनिफेस्टो होता है, लेकिन आपके, क्योंकि आपने पाँच साल काम किया है मैम, तो कौन-कौन से ऐसे एजेंडे होंगे, कौन-कौन से ऐसे पॉइंट होंगे कि अभी राई को ज़रूरत है और इस पर आप काम करेंगे?
देखिए, राई में पिछले पाँच वर्षों में हमारी भारतीय जनता पार्टी ने, हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने बहुत विकास के काम करवाए। ठीक है, माध्यम मैं रही हूँ, मैंने काम करवाए हैं, पर सारा श्रेय मैं हमारे मुख्यमंत्री जी को देती हूँ। और आज हमारे एक नारा है कि इस बार हमारी पिचहत्तर पार का नारा है। मैं तो ये मानती हूँ कि पिचहत्तर नहीं, हम अस्सी के करीब हमारी सीटें आएंगी और वो सारा का सारा श्रेय हमारे मुख्यमंत्री जी को जाता है। मैं अपने राई मंडल को, अपने राई ब्लॉक को सब डिवीज़न का दर्जा दिलाऊंगी, मेरा ये है। और मुख्य तौर से हमारे जितना भी एक क्षेत्र है, गांव-गांव में विकास, अच्छी पढ़ाई लिखाई बच्चों की स्कूलों में हो, यही मैं मन में रखे हुए हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा मैं विकास कराऊंगी। मैंने हरियाणा मार्केटिंग बोर्ड के माध्यम से अपने हलके में 108 रोड, 108 सड़कें, लिंक रोड मैंने बनाई हैं। चार मंडियां भी हमारे मुख्यमंत्री ने हमारे क्षेत्र को दी है। एक आईटीआई मैंने बनवाई है, एक नारा की आईटीआई हमारी पाइपलाइन में है और एक हमने आयुर्वेदा डिस्पेंसरी नारी गांव में बनवाई है। तो इस तरीके से हमने बहुत काम करवाए हैं। गांव-गांव में हमारे ग्राम सचिवालय बने हैं, व्यायामशालाएँ बनी हैं और बहुत से काम ऐसे हैं जो हमने करवाए। और जैसे जैसे ज़रूरत गांव में पड़ती जाएगी, हम ज़रूर करते जाएंगे।
जैसे आपने कहा कि सड़क के लिए आपने बहुत काम किया है और मनोहर लाल सरकार ने भी काम किया है, लेकिन ख़ासकर क्योंकि हम हाईवे से होते हुए आ रहे हैं और ये जो इलाका है राई हल्का, ये पूरा हाईवे से लगता हुआ इलाका है, दिल्ली से सटा हुआ है, शुरू हो जाता है, हाईवे कुछ बिखरा बिखरा सा नज़र आया। जिस तरीके से हाईवे को होना चाहिए, क्योंकि पंजाब के लोग भी आते हैं, हरियाणा के लोग भी हैं, दिल्ली के लोग, और राई से भी ऐसे लोग हैं जो दिल्ली काम करने जाते हैं, तो जाम की स्थिति देखने को मिली। और जो हाईवे होता है, हालांकि नितिन गडकरी हाईवे के मामले में पिछली बार नरेंद्र मोदी सरकार में बहुत तारीफ हुई थी, लेकिन उस तरीके से देखने को नहीं मिला मैम, इसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, मैं आपको बताती हूँ, जो जितनी जल्दी हरा हमारा यहाँ के एम पी का बनी है जो सड़क, आप ये देखिए कि 2014 से पहले 10 साल तक ये ऐसे ही पड़ी रही। हमारा जो के एम पी बनने का काम बहुत तेज़ी से चला है। और जहाँ तक भीड़ की बात है, देखिए ये जीटी रोड है, यहाँ से लोग पंजाब में जाते हैं, हिमाचल में जाते हैं, लेह लद्दाख में जाते हैं लोग, यहाँ से यूपी तक में जाते हैं लोग, तो भीड़ तो देखिए, आजकल जहाँ भी शहर होते हैं वहाँ भीड़ होती है, पर ये सारे बंदोबस्त किए जा रहे हैं। आप ये देखेंगे कि अगले छः महीने में ये भीड़ वगैरह का सब अच्छे से बंदोबस्त हो जाएगा। अभी तो हमारा सड़क बनने का ही काम पूरा हुआ है, पर चारों तरफ सड़कों का जाल बिछ गया है। गडकरी जी का भी धन्यवाद करती हूँ मैं, प्रधानमंत्री जी का भी धन्यवाद करती हूँ कि इतनी जल्दी उन्होंने हमारे इतने अच्छे रोड्स बनवाए हैं।
चलिए, ये तो अच्छी बात है। और देश के कहते हैं देश के मुखिया हो या राज्य का मुखिया हो, उसे अपने घर की तरह, परिवार की तरह लेकर सोचना चाहिए और मनोहर लाल सरकार इस तरह से काम कर रही है। लेकिन कुछ पॉइंट्स को देखें मैम, अगर अब की बार पचहत्तर पार और आपने कहा कि अस्सी पार, अस्सी सीट लेकर आएंगे, ये क्या सिर्फ बीजेपी की लहर, नरेंद्र मोदी जिस तरह से लोकसभा में सीटें जीत कर आए, वो लहर है, या वाकई में मनोहर सरकार के काम काज का तरीका या इतना काम करवा दिया है उसके बेसिस पर, या ये दोनों का मिश्रण है?
देखिए, ये दोनों का मिश्रण है। अभी ताज़ा ताज़ा हमारे लोकसभा के चुनाव हुए हैं, लोकसभा में हमारी दसों की दसों सीटें आई हैं। निश्चित तौर से मैं ये कहूँगी कि उसमें हमारे मोदी जी की भी अहम भूमिका रही है, पर पिछले पाँच वर्षों को देखा जाए तो हमारे मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की जो कार्यशैली रही है, जो ईमानदार नेता और साफ छवि की उनकी छवि रही है, मैं ये मानती हूँ कि हर क्षेत्र में उन्होंने काम किया है, कोई जाति विशेष के लिए काम नहीं किया है।
तो आने वाले विधानसभा चुनाव में विकास ही एजेंडा होगा सिर्फ या कोई और भी एजेंडा होगा?
देखिए, हमारा केवल विकास ही एजेंडा है। देश के हमारे प्रधानमंत्री जी का भी विकास का, देश की सुरक्षा का, देश की रक्षा का एजेंडा है। इसी तरीके से हमारे प्रदेश में मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी का एजेंडा हरियाणा के विकास का है, हरियाणा की सुरक्षा का है, हरियाणा में लड़कियों का अनुपात बढ़ाने का मुद्दा है। हमारे में आज गांव-गांव में, घर-घर में शौचालय बने हैं और घर-घर में आज लड़कियों को पढ़ाया जा रहा है। हमारे मुख्यमंत्री जी का केवल विकास के नाम पर वोट मिलेंगी। उनकी साफ सुथरी छवि छवि है, एक ईमानदार नेता के रूप में वो अपना कार्य कर रहे हैं, उसी उन्हीं के नाम से हमें वोट मिलेंगी।
चलिए, आपको आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए पहले से मैम शुभकामनाएं देती हूँ कि आपने जो विकास का काम किया है वो लोगों के बीच जाए और आप कामयाब हों। आपने जो काम किया है उसे जन जन तक आप पहुंचा पाएँ, इसके लिए आपको शुभकामनाएं।
धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थी Krishna Gehlawat, Haryana state agriculture marketing board की चेयरपर्सन हमारे साथ। R9TV पर श्वेता भट्टाचार्य के साथ आज बस इतना ही। आप देखते रहिए और ख़बरों के लिए R9 TV। नमस्कार।